बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। Welcome to YouTube channel Hawisworldrecipes. आम का सीज़न शुरू हो चुका है, लिहाजा हमने सोचा क्यों ना आम का एक बहुत ही इंस्टेंट सा, बहुत ही फटाफट से बन जाने वाला डेजर्ट बनाया जाए। तो आज हम बनाने जा रहे हैं mango biscuit pudding की रेसिपी। बस कुछ ही इंग्रेडिएंट्स का यूज़ करते हुए हम ये डेजर्ट बनाने वाले हैं। तो सबसे पहले इसके लिए हमने यहाँ पर एक पॉट में लिया है दो टेबलस्पून जितना कस्टर्ड पाउडर और इसी के साथ हम डालेंगे इसमें तीन टेबलस्पून जितनी शुगर। देखिए यहाँ पर मैं आपके साथ बहुत ही इम्पॉर्टेंट एक टिप शेयर कर रही हूँ। जब भी हम दूध में कस्टर्ड पाउडर ऐड करते हैं तो उसे मिक्स करने में हमारा काफ़ी टाइम ज़ाया हो जाता है। तो इसे शुरू में ही हम शुगर के साथ मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम दूध ऐड करेंगे ना तो कस्टर्ड पाउडर इसमें आसानी से मिक्स हो जाएगा। देखिए मिक्स हो चुका है। मैंने यहाँ पर बॉईल किया हुआ दो कप दूध ऐड किया है। अब हम इसे चूल्हे पर रख देंगे और इसे बॉईल आने तक पकाएंगे। और इसमें मैं शामिल करने लगी हूँ बटर स्कॉच का एसेंस। ये हम इसमें डालेंगे तकरीबन पाँच से छः बूंदे। इससे बहुत ही कमाल का, बहुत ही बेहतरीन सा फ्लेवर आएगा। तो लगातार इसे स्टर करते हुए हमें इसे पकाना है। जब तक कि इसमें एक बॉईल ना आ जाए तब तक हमें इसे पका लेना है। यहाँ पर इसमें एक बॉईल आ चुका है तो हमने इसे स्टव पर से उतार लिया है और इसे ठंडा कर रहे हैं। और यहाँ पर गार्निशिंग के लिए मैंने लिए हैं दो टेबलस्पून जितने कैश्यू नट्स और साथ ही हमने यहाँ पर लिए हैं वीटा मारी गोल्ड। ये बिस्किट्स मैंने लिए हैं, इसका इस्तेमाल हम करेंगे पुडिंग के अंदर। तो दो पैकेट बिस्किट्स चाहिए हमें और साथ ही हमें चाहिए मैंगो पल्प। यहाँ पर हम लेंगे पहले कस्टर्ड में डालने के लिए क्वार्टर कप जितना मैंगो पल्प। तो ये मैंने कस्टर्ड में ऐड कर लिया है और इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जब हमने स्टोव पे से कस्टर्ड को उतारा तो उस वक्त भी हमें लगातार इसे चम्मच चलाते हुए ठंडा कर लेना है। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे ना तो इसके ऊपर मलाई आ जाएगी। बिस्किट्स को सोक करने के लिए मैंने चार से पाँच टेबलस्पून जितना दूध लिया था। इसमें मैंने तीन चार बूंदे बटर स्कॉच एसेंस की ऐड कर ली है। अब मैं इसके अंदर एक एक बिस्किट इस तरह से डिप करती जाऊंगी और इस ट्रे में बिछाती जाऊंगी। बिस्किट की हमने एक लेयर लगा ली है। अब हम इसके ऊपर कस्टर्ड की लेयर लगाएंगे।
तकरीबन आधा कस्टर्ड हम इसमें ऐड कर लेंगे। यहाँ पर मैंने दोबारा से उतना ही दूध लिया है और दो चार बूंदे बटर स्कॉच एसेंस की ऐड कर ली है। दूसरा पैकेट हमने खोल लिया है और दोबारा से हम इसी तरह से यही सारी प्रोसेस को रिपीट करते जाएंगे। एक लेयर लगाने के लिए हमने एक बिस्किट का पैकेट इस्तेमाल किया था और ये जो एक बिस्किट का पैकेट है ये 65 ग्राम्स जितना है। और अब बचा हुआ जो कस्टर्ड है हम ये इसके ऊपर स्प्रेड कर लेंगे। इसे सेट होने के लिए हमें रेफ्रिजरेटर में रख देना है तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए। और यहाँ पर हमने ली है विप क्रीम। विप क्रीम हम लेंगे तकरीबन हाफ़ कप जितनी और इसे सबसे पहले हमें थॉ कर लेना होता है, यानी इसे हम पिघलने देंगे। इतनी ज़्यादा नहीं पिघलने देंगे कि इसकी कूलनेस ख़त्म हो जाए। अब हम इसे विप कर लेंगे। तो एग बीटर के ज़रिए हम इसे विप कर रहे हैं। जब तक इसमें बिल्कुल स्टिफ पिक्स ना आ जाए तब तक हमें इसे विप कर लेना है। यहाँ पर हमने कस्टर्ड हमारा जो पुडिंग है इसे फ्रिज से बाहर निकाल लिया है और इस विप क्रीम के अंदर मैंने ऐड कर लिए हैं तीन से चार टेबल स्पून मैंगो का पल्प। हल्का सा इसे मिक्स कर लिया है और अब हम इसे पाइपिंग बैग में ऐड कर रहे हैं। अगर आपकी विप क्रीम गर्मी की वजह से बहुत ज़्यादा मेल्ट हो रही हो तो आप इसे कुछ देर के लिए फ्रिज में रख सकते हैं। तो अब हम इसे गार्निश कर लेते हैं विप क्रीम के ज़रिए। अगर आपको इसकी एक लेयर लगानी हो तो आप लेयर भी लगा सकते हैं। मैंने इसे बस साइडों पे इस तरह से फ्लावर बना लिए हैं इसके और काजू को मैंने डाल दिया है गार्निश करने के लिए। हल्का सा इसे मैंने रोस्ट कर लिया था। अगर आप इसे अवन में रोस्ट करेंगे इन काजुओं को तो बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। तो ज़रूर ट्राई कीजिए इस मज़ेदार सी रेसिपी को और इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ। जज़ाकल्लाह।